अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं Khan Nazmin Sharif, welcome to FH2 classes. Friend, आज की इस वीडियो में हम लोग मैथमेटिकल रीजनिंग के जो टॉपिक्स हैं उनको जो आसान टॉपिक है, जो सिंपल सिंपल टॉपिक है, पहले हम उन टॉपिक को कवर करेंगे। आज से इंशाअल्लाह ताला हम लोग मैथ्स की सीरीज़ स्टार्ट करेंगे। जैसे कि मैं आपको प्रॉमिस कर चुकी थी कि बहुत जल्द हमारे चैनल पर मैथ्स के लिए भी एक सीरीज़ स्टार्ट होने वाली है। रीजनिंग की मेरी एक series already Rahman Pathan YouTube channel पर चल रही है। FH2 classes पर हम लोग इंशाअल्लाह ताला BASIC MATHS को स्टार्ट करेंगे, जो कि टेट के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़रूरी है। देखिए, अभी हम लोग जो मैथ्स के जो आज टॉपिक लेंगे वो टॉपिक का, तो आज हम लोग जो टॉपिक करने जा रहे हैं वो टॉपिक का नाम है फ्रैक्शंस। देखिए, फ्रैक्शन से रिलेटेड भी टेट के अंदर बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं और ये जो टॉपिक है ये मैं जो फिफ्थ की स्कॉलरशिप की बुक है उसमें से करवा रही हूँ, क्योंकि टेट के जो रेफरेंस में बुक्स के नेम दिए गए हैं उसमें स्कॉलरशिप पर ख़ास तवज्जो दी गई है कि टेट की स्कॉलरशिप हम रेफ़र कर सकते हैं फॉर रीजनिंग एंड मैथ्स के लिए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो मैथ्स के जो बेसिक्स क्वेश्चन हैं वो हम स्कॉलरशिप की बुक से ही करेंगे, ताकि उसमें जितने भी टाइप के क्वेश्चन और जितने भी बेसिक्स आए हैं वो हमारे क्लियर हो जाए। जैसे कि बॉडमास का रूल है, इससे रिलेटेड भी बहुत सारे क्वेश्चन आ चुके हैं, फ्रैक्शन से रिलेटेड, स्क्वायर से रिलेटेड, क्यूब से रिलेटेड, स्क्वायर रूट से रिलेटेड। तो ये सारी चीज़ें हम लोग इंशाअल्लाह ताला BASIC MATHS में कवर करेंगे। और जब बेसिक हमारा कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद जो एडवांस है इसके अंदर मैथमेटिकल रीजनिंग में हम उसे भी करेंगे। वैसे जो क्वेश्चन पेपर सॉल्यूशन मैं करवा रही हूँ उसमें एडवांस लेवल के भी जो क्वेश्चन आए हैं वो भी मैं साथों साथ आपको करवाती जा रही हूँ। लेकिन जो मैथ्स की सीरीज़ है तो उसमें भी हम इंशाअल्लाह ताला टॉपिक वाइज सारे के सारे जो चैप्टर है उनको कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे एग्जाम तक। ओके, तो आज का टॉपिक हम लोग स्टार्ट करते हैं फ्रैक्शन। तो देखिए, फ्रैक्शंस यानी क्या, कसर, उर्दू में क्या कहा जाता है, इसे कसर कहा जाता है, यानी जो अपॉन में लिखी जाती है, जैसे two upon three, four upon three, तो इसे फ्रैक्शंस कहा जाता है। तो ऐसे फ्रैक्शंस के ऊपर मैथमेटिकल ऑपरेशन कैसे किए जाते हैं, यानी हिसाबी जो अमल होते हैं वो कैसे किए जाते हैं फ्रैक्शंस के ऊपर, जैसे जमा, तफरीक, ज़रब, तकसीम, ये सारी चीज़ें कैसे की जाती हैं, तो आज की वीडियो में हम लोग ये सीखेंगे। तो सबसे पहले हम जो फ्रैक्शंस के टाइप है, कितने टाइप के फ्रैक्शन होते हैं, पहले हमें ये समझना ज़रूरी है, क्योंकि जब हमको फ्रैक्शन के टाइप समझ में आ जाएँगे तो इंशाअल्लाह ताला उनको सॉल्व करने के क्या तरीके, क्या रूल है, वो भी हमें अच्छे से समझ में आ जाएँगे। तो देखिए, फ्रैक्शन के जो टाइप्स हैं, कितने टाइप है। फर्स्ट है simple fraction, like fractions, unlike fractions. Okay, उसके बाद ये फ्रैक्शंस के तीन टाइप हो गए, एक तो सिंपल फ्रैक्शन, लाइक फ्रैक्शन और अनलाइक फ्रैक्शन।
अब इन फ्रैक्शन के बीच में कंपैरिजन किस तरह से किया जाए, इनका एडिशन यानी इनकी जमा किस तरह से की जाए। ओके, कंपैरिजन का मतलब क्या होता है, इनका आपस में मवाजना किस तरह से किया जाए, यानी कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है फ्रैक्शन में। जैसे ये टू अपॉन थ्री है और ये फोर अपॉन फाइव है, तो अब इस फ्रैक्शन के अंदर कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है ये कैसे हम डिसाइड करेंगे, तो उसे कहा जाता है कंपैरिजन। फ्रैक्शंस के ऊपर एडिशन यानी जमा किस तरह से की जाए, सब्सट्रैक्शन यानी माइनस किस तरह से की जाए, उनका मल्टीप्लिकेशन यानी ज़र्ब किस तरह से की जाए, ये सारी चीज़ें हम लोग इंशाअल्लाह ताला आज सीखेंगे। तो सबसे पहले तो हम लोग फ्रैक्शन के टाइप को समझने की कोशिश करते हैं यहाँ पर। तो देखिए क्या है यहाँ पर, लाइक एंड अनलाइक फ्रैक्शन। तो अब लाइक फ्रैक्शन क्या होता है, देखिए देखिए the fraction which equal denominators are called like fraction, यानी ऐसे फ्रैक्शन जिनका डिनोमिनेटर यानी नसब नुमा, डिनोमिनेटर का मतलब क्या होता है, नसब नुमा, यानी ऐसी कसरें जिनका नसब नुमा एक जैसा होता है उन्हें हम नसब कसरे कहते हैं। क्या कहते हैं उन्हें, लाइक फ्रैक्शन कहते हैं, और हम नसब कसरे उन्हें उर्दू में कहा जाता है। कैसी कसरे या कैसा fractions, the fractions with equal denominator, denominator यानी जो नीचे के नंबर होते हैं उन्हें डिनोमिनेटर कहा जाता है और उर्दू में उन्हें नसब नुमा कहा जाता है। तो जिन फ्रैक्शन की या जिन कसरों के नसब नुमा और डिनोमिनेटर इक्वल होते हैं, एक जैसे होते हैं, ऐसी फ्रैक्शंस को लाइक फ्रैक्शन कहा जाता है और उर्दू में इसे कहा जाता है हम नसब कसरे। ओके, क्योंकि इनके नसब नुमा एक जैसे हैं तो इसलिए इन्हें कहा जाता है हम नसब कसरे। अब उसके बाद अनलाइक फ्रैक्शन क्या है, देखिए अनलाइक फ्रैक्शन क्या है, the fractions with different denominators are called unlike fraction. तो अनलाइक फ्रैक्शन क्या है, देखिए the fractions with different denominators are called unlike fractions, यानी ऐसे फ्रैक्शंस जिनके डिनोमिनेटर अलग अलग होते हैं। डिनोमिनेटर यानी क्या, नसब नुमा, यानी कि नीचे के नंबर। अब यहाँ पर अगर देखेंगे आप two upon seven, three upon eight और फाइव अपॉन थर्टीन, तो एक का नसब नुमा यानी डिनोमिनेटर यहाँ पर सेवन है, एक का एट है और एक का यहाँ पर थर्टीन है। तो इनके डिनोमिनेटर जो है यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट है, अलग अलग है। तो ऐसे जो फ्रैक्शंस होते हैं उनको क्या कहा जाता है, अनलाइक फ्रैक्शन। ओके, उसके बाद convergence of unlike fraction, fraction into like fraction, यानी अगर हमें इस तरह से जैसे ये अनलाइक फ्रैक्शन दे दिया जाए और कहा जाए कि इनको लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो, यानी सबके नसब नुमा को अगर हमको सेम बनाना हो तो, तो हम क्या तरीका अपनाएंगे। तो देखिए कंपैरिजन के टाइम पर ये चीज़ें बहुत काम आती हैं कि अगर हम नसब नुमा सेम कर लेते हैं तो कंपैरिजन करना बहुत ही आसान हो जाता है। तो उसका कन्वर्जन कैसे करना है, अनलाइक फ्रैक्शन को लाइक फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करना है, ये हमें आना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर क्या है, denominators are made equal for this their least common multiple is found, यानी यहाँ पर अगर हमको अनलाइक फ्रैक्शन को लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है तो लाइक फ्रैक्शन का मतलब क्या होता है कि उनका डिनोमिनेटर सेम चाहिए, जैसे two upon five, three upon five. तो यहाँ पर हमें क्या करना है, फिर डिनोमिनेटर इक्वल करना है, क्योंकि लाइक फ्रैक्शन का मतलब ही ये होता है कि इनके जो डिनोमिनेटर नसब नुमा है वो सेम हो।
अब जैसे एग्जाम्पल देखिए यहाँ पर दिया गया है कि make the denominators of the fractions five upon से sorry four upon five and six upon seven equal, यानी हमको क्या करना है यहाँ पर, ये जो फ्रैक्शन दिया गया है इसका डिनोमिनेटर हमको क्या करना है, सेम करना है। ओके, तो यहाँ पर क्या कहा गया है कि उसके लीस्ट कॉमन मल्टीपल जो है हमको वो फाउंड करना, फाइंड करना है, यानी ऐसा नंबर फाइंड करना है जो दोनों के भी टेबल में आता है, हमको वो नंबर फाइंड करना है। ओके, तो अब यहाँ पर आप गौर कर सकते हैं, देखिए फाइव और सेवन दोनों के टेबल में कौन सा नंबर आता है, तो देखिए थर्टी फाइव ऐसा नंबर है जो फाइव के टेबल में भी आता है और सेवन के टेबल में भी आता है, यानी हम क्या कर सकते हैं, इस फाइव को भी थर्टी फाइव बना सकते हैं और इस सेवन को भी हम थर्टी फाइव बना सकते हैं। अब कैसे बनाते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए क्या है हमारा फ्रैक्शन, फोर अपॉन फाइव और है सिक्स अपॉन सेवन। अब हमको क्या करना है, इनके डिनोमिनेटर दोनों के भी डिनोमिनेटर हमको सेम करना है, कॉमन करना है, यानी क्या कर सकते हैं हम उसको थर्टी फाइव बना सकते हैं। अब थर्टी फाइव किस तरह से बनाना है हमको, तो मल्टीप्लाई करके, यानी अब हमको ये देखना है कि पाँच के टेबल में जो पैंतीस है वो कितने नंबर पर आता है। ओके, तो देखिए पाँच के टेबल में जो पैंतीस है वो आता है सात नंबर पर, तो मैं पाँच को सात से ज़रब दूंगी, यानी सात से मल्टीप्लाई करूंगी। तो हम यहाँ क्या करेंगे, पाँच को हम, हमको पाँच को सात से ज़रब देना होगा, यानी फाइव के टेबल में थर्टी फाइव कितने नंबर पर आता है वो देखना है, तो सात नंबर पर आता है। अब सेम कंडीशन यहाँ पर सेवन के टेबल में थर्टी फाइव कितने नंबर पर आता है, पाँच नंबर पर आता है, यानी हम पाँच से ज़रब देंगे। अब देखिए कसरों का मामला ऐसा होता है कि अगर हम नसब नुमा में कोई अमल करते हैं तो शुमार कुनिंदा में भी हमको वो अमल करना है। जैसे मैं यहाँ पर अगर ज़र्ब का अमल यहाँ पर कर रही हूँ तो मुझे इसके जो शुमार कुनिंदा में यानी जो न्यूमरेटर है इसका यहाँ पर चार, इसको भी मुझे सात से ज़र्ब देना होगा। सेम यहाँ पर छः था, तो अब मैंने इसके डिनोमिनेटर यानी नसब नुमा को पाँच से ज़र्ब दी तो छः को भी मुझे पाँच से ज़र्ब देना पड़ेगा। यानी यहाँ पर देखिए आ जाएगा चार साते अट्ठाईस बटे पैंतीस और इसका आ जाएगा तीस बटे पैंतीस। देखिए हो गई इनकी जो नसब नुमा थी ये सेम हो गए। तो इस तरह से इसको कन्वर्ट किया जाता है, जो लाइक अनलाइक फ्रैक्शन होते हैं उनको लाइक फ्रैक्शन के अंदर, यानी हम जो जिनके नसब नुमा सेम नहीं होते हैं उनके नसब नुमा को सेम बनाया जाता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट देखिए क्या है, कंपैरिजन ऑफ लाइक फ्रैक्शन, यानी लाइक फ्रैक्शन का जो कंपैरिजन है इसका मवाजना है हम किस तरह से करेंगे, यानी कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है कौन सा छोटा है हम ये कैसे डिसाइड करेंगे। तो देखिए इसके लिए क्या है यहाँ पर, in like fractions the fractions with the greater numerator is the greater fraction, यानी ऐसा फ्रैक्शन या ऐसी कसर जिसका न्यूमरेटर बड़ा है, यानी जिसका शुमार कुनिंदा बड़ा है। क्या बड़ा है यहाँ पर, उर्दू में क्या कहा जाता है इसको, शुमार कुनिंदा, यानी ऐसी कसर जिसका शुमार कुनिंदा बड़ा है लाइक फ्रैक्शन की बात हो रही है यहाँ पर। लाइक फ्रैक्शन यानी जिनके नसब नुमा सेम है, डिनोमिनेटर सेम है। जैसे यहाँ पर तीन बटे पाँच और दो बटे पाँच, तो यहाँ पर इन दोनों के भी जो डिनोमिनेटर नसब नुमा है वो कैसे है, पाँच पाँच है। तो ऐसे जो लाइक फ्रैक्शन होते हैं इनमें जिनके शुमार कुनिंदा यानी न्यूमरेटर बड़े होंगे वो फ्रैक्शन क्या कहलाएँगे, बड़े फ्रैक्शन कहलाएँगे। यानी यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो तीन और पाँच और दो और पाँच में यहाँ पर तो ये नसब नुमा तो सेम है, तो शुमार कुनिंदा में तीन और दो में क्या बड़ा है, शुमार कुनिंदा में तीन बड़ा है, तो मतलब तीन बटे पाँच कसर जो है दो बटे पाँच से यहाँ पर बड़ी हो जाएँगी। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए क्या है, नेक्स्ट वाला है comparison of fractions with equal numerator, यानी ऐसे फ्रैक्शन का कंपैरिजन जिनके न्यूमरेटर इक्वल है, यानी जिनके शुमार कुनिंदा इक्वल है। यहाँ पर न्यूमरेटर का मतलब क्या होता है, शुमार कुनिंदा, यानी जो ऊपर की तरफ आता है। जैसे दो बटे तीन है तो यहाँ पर इस दो को क्या कहा जाएगा, शुमार कुनिंदा कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा इसको, शुमार कुनिंदा, और इंग्लिश में कहा जाता है न्यूमरेटर। और जो नीचे है इसको क्या कहा जाता है, इसको नसब नुमा कहा जाता है और इंग्लिश में इसे कहा जाता है डिनोमिनेटर। तो अब जो फ्रैक्शन, ऐसे फ्रैक्शंस जिनके न्यूमरेटर इक्वल होते हैं, अभी डिनोमिनेटर इक्वल वालों में तो हमने देख लिए कि अगर डिनोमिनेटर इक्वल है, जैसे यहाँ पर इस कसर की बात अगर हम करें तीन बटे पाँच और दो बटे पाँच, तो इस फ्रैक्शन के अंदर देखिए यहाँ पर ये तीन बटे पाँच और ये दो बटे पाँच, इन दोनों के डिनोमिनेटर तो सेम थे, नसब नुमा सेम थे, तो यहाँ पर तीन बड़ा था दो से, तो इसके लिए ये कसर बड़ी हो गई, तीन बटे पाँच बड़ी हो गई दो बटे पाँच से। अब ये कौन सी कंडीशन थी, यहाँ पर नसब नुमा सेम था यानी डिनोमिनेटर सेम था। अब कंडीशन रिवर्स कर दी गई है। क्या रिवर्स कर दिया गया है कंडीशन के अंदर, देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि comparison of fractions with equal numerator, यानी ऐसे फ्रैक्शंस जिनके न्यूमरेटर इक्वल है, जैसे यहाँ पर तीन और यहाँ पर चार, मतलब ये है तीन बटे पाँच और तीन बटे चार। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो दोनों के भी जो न्यूमरेटर है, जो शुमार कुनिंदा है, वो क्या है, यहाँ पर तीन है। ओके, तो अब ऐसे फ्रैक्शन का कंपैरिजन हम किस तरह से करेंगे, तो देखिए उसके लिए भी आपको ये बात याद रखनी है कि if two fractions with equal numerators, the fractions with the greater denominator is the smaller fraction। यानी अगर दोनों फ्रैक्शंस के या दोनों कसरों के शुमार कुनिंदा यानी न्यूमरेटर अगर सेम है तो तो वहाँ पर क्या करना है कि the fractions with the greater denominator, यानी ऐसा फ्रैक्शन जिसका डिनोमिनेटर बड़ा है वो फ्रैक्शन छोटा होगा, यानी रिवर्स है यहाँ पर। जैसे ये टू अपॉन थ्री है और ये टू अपॉन फोर है, तो अब इसका जो डिनोमिनेटर ये बड़ा है लेकिन ये फ्रैक्शन कैसा हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। ओके, ये फ्रैक्शन कैसा हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, तीन बटे दो बटे तीन बड़ा हो जाएगा और दो बटे चार जो है यहाँ पर छोटा हो जाएगा, क्योंकि इस फ्रैक्शंस के अंदर जो शुमार कुनिंदा है वो एक जैसा है और नसब नुमा की यहाँ पर हमको कंपैरिजन करनी है। तो इस मा, इस बात पर उल्टा मामला होता है कि जिसकी नसब नुमा छोटी होती है वो बड़ा फ्रैक्शन और जिसकी नसब नुमा बड़ी होंगी वो छोटा फ्रैक्शन। कब? जब न्यूमरेटर इक्वल होंगे, शुमार कुनिंदा इक्वल होंगे तब। ओके, यहाँ एक एग्जाम्पल दिया गया है, देखिए आप इस एग्जाम्पल में देख सकते हैं यहाँ पर कि किस तरह से बताया गया है कि देखिए तीन बटे चार है, तीन बटे पाँच है और तीन बटे छः है। अब यहाँ पर देखिए तीन बटे चार, यहाँ पर इन सबके जो शुमार कुनिंदा है वो सेम है। तो अब हमको यहाँ पर नसब नुमा देखनी है कि इनके नसब नुमा में छोटा कौन सा है, सबसे छोटा चार है। तो चार सबसे बड़ा मतलब बड़ा हो जाएगा पाँच के मुकाबले में। अब पाँच और छः में कौन छोटा है? पाँच है, लेकिन वो कसर सबसे बड़ी हो जाएँगी। यानी देखिए यहाँ पर तीन बटे चार कसर बड़ी हो गई तीन बटे पाँच से, क्योंकि इनके शुमार कुनिंदा सेम है लेकिन नसब नुमा अलग अलग है। तो जिसका नसब नुमा छोटा वो कसर बड़ी, जिसका नसब नुमा बड़ा वो कसर छोटी। अब यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो तीन बटे छः है। अब इन दोनों कसरों के बीच में जो है यहाँ पर पाँच और छः, तीन तो सेम है दोनों का, यानी दोनों का शुमार कुनिंदा सेम है, न्यूमरेटर सेम है। तो यहाँ पर जो इनका डिनोमिनेटर है इनमें हम कंपैरिजन करेंगे, ओके। तो यहाँ पर पाँच और छः में कौन सा छोटा है? पाँच छोटा है। इसका मतलब हो गया कि तीन बटे पाँच कसर जो है वो बड़ी हो जाएँगी फिर, ओके। यानी जिसकी कस, जिसका नसब नुमा छोटा वो कसर बड़ी, जिसका नसब नुमा बड़ा वो कसर छोटी। कब? जब शुमार कुनिंदा एक जैसे हो तब, ओके। तो ये दो चीज़ें आपको याद रखनी है। फर्स्ट तो क्या कि अगर न्यूमरेटर सेम है तो डिनोमिनेटर में हमको देखना है कि नंबर जहाँ छोटा होगा वो कसर बड़ी होंगी, जहाँ बड़ा होगा वो कसर छोटी होंगी। और अगर नसब नुमा सेम है यानी डिनोमिनेटर अगर सेम है, नसब नुमा अगर सेम है, तो ऐसी कंडीशन में क्या है कि नसब नुमा को तो छोड़ देना, शुमार कुनिंदा में हमको देखना है, यानी न्यूमरेटर में हमको देखना है कि जो नंबर बड़ा होगा वही कसर वहाँ पर बड़ी होंगी, ओके। दोनों तरफ देखें तो हम अपोजिट कंडीशन है, ये चीज़ें आपको याद रखनी है, कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए क्या है, comparison, sorry comparison of fractions with different denominator, यानी जो फ्रैक्शंस हैं अगर उनके डिनोमिनेटर अलग अलग हैं तो ऐसे फ्रैक्शंस का कंपैरिजन हम कैसे करेंगे। अलग अलग डिनोमिनेटर यानी जैसे ये हो गया दो बटे पाँच, तीन बटे छः, सात बटे आठ, इस तरह से कुछ, यानी यहाँ पर इनके नसब नुमा भी अलग अलग है और शुमार कुनिंदा जो है वो भी अलग अलग है, यानी दो तीन और सात क्या हो गया यहाँ पर शुमार कुनिंदा यानी न्यूमरेटर, तो ये भी अलग है। और पाँच छः आठ यानी यहाँ पर जो डिनोमिनेटर है नसब नुमा वो भी कैसे हैं, अलग अलग है। तो ऐसी कसरों का अगर हमको कंपैरिजन करना है तो हम क्या करेंगे, तो अब आपको मैंने ऊपर जो दो पॉइंट बताई कि लाइक फ्रैक्शन और अनलाइक फ्रैक्शन, तो ये जो है ये क्या हो गया फिर अनलाइक फ्रैक्शन हो गए, यानी इनके नसब नुमा यहाँ पर सेम है क्या, नहीं है। तो अब ऐसी सूरत में हमको क्या करना है, इनके नसब नुमा को हमको इक्वल बनाना होगा पहले। जब हम इनके नसब नुमा को इक्वल बनाएँगे तो हम जो शुमार कुनिंदा है उनमें कंपैरिजन आराम से कर लेंगे, ओके। तो यहाँ पर देखिए मिसाल दी गई है पाँच बटे आठ और चार बटे नौ।
तो देखिए ये दो कसरे हैं यहाँ पर, एक तो है पाँच बटे आठ और एक है चार बटे नौ। तो अब इन दोनों कसरों के अंदर बड़ा कौन सा है, छोटा कौन सा है, ये कैसे डिसाइड करेंगे? क्योंकि देखिए यहाँ पर शुमार कुनिंदा भी अलग अलग है और यहाँ पर नसब नुमा भी यानी डिनोमिनेटर भी क्या है अलग अलग है। तो अब हम इनको क्या करेंगे, हम नसब कसरे बनाएँगे, यानी आठ और नौ को हम क्या करेंगे, एक जैसा बनाने की कोशिश करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमको क्या देखना है कि एट और नाइन के टेबल में ऐसा ऐसा कोई नंबर है कि जो एट के टेबल में भी आता है और नाइन के टेबल में भी आता है। तो हमको सिंपली ये करना है कि इन दोनों नंबर का मल्टीप्लाई करके देखना है, तो हमको पता चल जाएगा कि वो नंबर दोनों के टेबल में आता है। यानी नौ आठी क्या होता है, बहत्तर। तो हमको ये पता चला कि बहत्तर जो है वो एट के टेबल में भी आता है, नाइन के टेबल में भी आता है। ये सबसे आसान तरीका है मालूम करने का कि दोनों का कॉमन मल्टीपल कौन सा है। तो दोनों का क्या कर ले, मल्टीप्लाई कर ले। इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो जो भी आंसर आएगा वो दोनों का कॉमन मल्टीपल होगा। ओके, अब नौ आठी बहत्तर या आठ नाम बहत्तर, यानी दोनों के टेबल में सेवेंटी टू आता है। तो यानी इस आठ को भी हमको सेवेंटी टू बनाना है, इस नौ को भी हमको सेवेंटी टू बनाना है। अब ये चीज़ कैसे करेंगे मैं आपको बता चुकी थी, तो हम एक बार इसको वापस से पूरा करके देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या था, पाँच बटे आठ और क्या था, सॉरी चार बटे नौ था। अब यहाँ पर पाँच बटे आठ और चार बटे नौ, ये पाँच बटे आठ और ये है चार बटे नौ। तब यहाँ पर हमको क्या करना है, देखिए इन दोनों के जो नसब नुमा है इनको हमको सेम बनाना है। तो हमने इनका ज़र्ब करे तो हमको हासिल हुआ सेवेंटी टू, यानी ये जो सेवेंटी टू है एट के टेबल में भी आता है, नाइन के टेबल में भी आता है। तो इस एट को भी हमको सेवेंटी टू बनाना है, इस नाइन को भी हमको क्या करना है, सेवेंटी टू बनाना है। तो कैसे करेंगे, मैं इसका तरीका बता चुकी थी। आपको ये देखना है कि एट के टेबल में सेवेंटी टू कितने नंबर पर आता है। देखिए एट के टेबल में सेवेंटी टू आता है नाइन नंबर पर। ओके, अब मैंने जब नसब नुमा में नौ से ज़र्ब दी तो मुझे ऊपर जो शुमार कुनिंदा है उसको भी नाइन से यानी नौ से ज़र्ब देना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर बराबर, अब देखिए ये फोर अपॉन नाइन है। अब नाइन के टेबल में जो सेवेंटी टू है वो कितने नंबर पर आता है, एट नंबर पर, यानी आठ नंबर पर। अब नीचे अगर मैंने आठ से ज़र्ब दी तो मुझे ऊपर भी आठ से ज़र्ब देना है। ओके, ये रूल्स है मैथमेटिकल ऑपरेशंस के। तो यहाँ पर देखिए फाइव नाइन कितने होते हैं, forty five, forty five upon ये हो गया आठ नाम बहत्तर। ओके, उसके बाद ये कितने हो गए, चार आठ है बत्तीस, ये हो गया बत्तीस और नौ आठ यहाँ पर हो गया बहत्तर। तो देखिए अब यहाँ पर इनके जो हमने नसब नुमा है उसको तो हमने सेम कर दिए। अब अगर इनका कंपैरिजन करना है तो हमको किसके बीच में कंपैरिजन करना होगा, इनके न्यूमरेटर के बीच में, यानी 45 और 32 के बीच में हमको क्या करना होगा, यहाँ पर कंपैरिजन करना होगा। तो देखिए 45 और 32 के बीच में कौन सा नंबर बड़ा है, तो यहाँ पर 45 बड़ा है। तो देखिए जब हम नसब कसरे होती हैं यानी जो लाइक फ्रैक्शन होता है, अगर लाइक फ्रैक्शन है यानी हम नसब कसरे हैं तो उनके शुमार कुनिंदा का मवाजना करेंगे, कंपैरिजन करेंगे, और जिसका शुमार कुनिंदा बड़ा होगा यानी जिसका न्यूमरेटर बड़ा होगा वो कसर यहाँ पर बड़ी होंगी। यानी यहाँ पर अगर हम देखें तो ये 45 और 32 में 45 बड़ा है, यानी यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो पाँच बटे आठ यहाँ पर बड़ा हो रहा है बत्तीस बटे सॉरी जस्ट अ मिनट, बत्तीस नहीं, यहाँ पर चार बटे नौ के मुकाबले में, तो पाँच बटे आठ यहाँ पर बड़ा हो जाएगा चार बटे नौ के कंपैरिजन में। तो इस तरह से जो अनलाइक फ्रैक्शन है यानी जिनके नसब नुमा भी सेम नहीं है, जिनके शुमार कुनिंदा भी सेम नहीं है, तो ऐसी कसरों में नसब नुमा को आपको सेम करना है और फिर शुमार कुनिंदा यानी जो न्यूमरेटर है उनका कंपैरिजन करके डिसाइड करना है कि कौन सी बड़ी है कौन सी छोटी है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे पास, देखिए अगला पॉइंट है एडिशन ऑफ लाइक फ्रैक्शंस। अब यहाँ पर क्या है देखिए एडिशन ऑफ लाइक फ्रैक्शन यानी जो लाइक फ्रैक्शंस होते हैं, अब लाइक फ्रैक्शन क्या होते हैं ये मैं आपको समझा चुकी हूँ, यानी हम नसब कसरे, सॉरी क्या होते हैं लाइक फ्रैक्शन, हम नसब कसरे, यानी ऐसी कसरे जिनका नसब नुमा यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पर इनके नसब नुमा सबके कैसे हैं, सेम है, नाइन नाइन यहाँ पर सबके नसब नुमा आपको नजर आ रहे हैं। तो ऐसी कसरें जिनके नसब नुमा सेम है तो ऐसी कसरों पर एडिशन यानी जमा किस तरह से करेंगे, एडिशन का मतलब क्या होता है, जमा। तो अब ऐसी कसरों की जमा हम किस तरह से करेंगे देखिए वो हम यहाँ पर सीखेंगे। तो अब यहाँ पर अगर हम गौर करें तो इनके जो नसब नुमा है वो कैसे हैं, सेम है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अगर नसब नुमा सेम है तो उसको कॉमन हमको लेना है, यानी हम नसब कसरे या लाइक फ्रैक्शन जो होते हैं, फ्रैक्शंस विथ इक्वल डिनोमिनेटर, यानी एडिशन अगर हमको करना है लाइक फ्रैक्शन के अंदर अगर करना है तो क्या है, एकदम सिंपल है। यहाँ पर आपको क्या करना है कि इनके जो डिनोमिनेटर है वो सेम है तो उसको हम कॉमन लेंगे और जो ऊपर शुमार कुनिंदा यानी जो न्यूमरेटर है बस उनका एडिशन कर देंगे यहाँ पर, यानी इसका जो जवाब आएगा कितना आएगा, ये छः और ये हो जाएगा एक सात, यानी सेवन अपॉन नाइन जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। तो हम नसब कसरे या लाइक फ्रैक्शन जो होते हैं उन्हें इस तरह से सॉल्व किया जाता है कि जो नसब नुमा होता है उसको कॉमन लेना है हमको और जो शुमार कुनिंदा है उसकी क्या करनी है हमें यहाँ पर जमा करनी है। तो उम्मीद करती हूँ ये कंसेप्ट भी आपको क्लियर हो गई होंगी। अब देखिए नेक्स्ट क्या है कि if numerator and denominator of a fractions are the same then the value of fraction is one. यानी अगर किसी फ्रैक्शंस का न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों भी सेम होता है, यानी शुमार कुनिंदा और नसब नुमा दोनों भी अगर सेम होता है तो उस फ्रैक्शन की वैल्यू क्या होती है, वन। क्योंकि क्या है नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन वन ज़ा नाइन, यानी फ्रैक्शंस के अंदर अगर डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर में ऐसे नंबर है जो किसी एक ही टेबल में आते हैं तो उनको हम रिड्यूस कर सकते हैं, मतलब उनको हम वहाँ पर कैंसिल कर सकते हैं। तो नाइन नाइन दोनों एक ही टेबल में आते हैं नाइन के, तो नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन वन ज़ा नाइन, यानी कैंसिल होकर कितना आंसर आ रहा है फिर वन। तो क्या है देखिए कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर अगर सेम है किसी फ्रैक्शन के तो उसकी वैल्यू हमेशा कितनी होती है, वन होती है। ओके, अब नेक्स्ट देखिए क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है यहाँ पर कि फ्रैक्शंस विथ इक्वल डिनोमिनेटर, यानी यहाँ पर अगर हमको सब्सट्रैक्शन करना है, माइनस करना है, तफरीक करना है, क्या करना है यहाँ पर अभी हमको तफरीक करना है। कैसे फ्रैक्शंस की, जो जिनके डिनोमिनेटर इक्वल है, यानी वही लाइक फ्रैक्शन। तो यहाँ पर सेम रूल है, हमको सेम चीज करनी है। क्या करनी है हमको कि यहाँ पर जैसे ये सिक्स अपॉन थर्टीन है, ओके, और माइनस कितना है थ्री अपॉन थर्टीन। तो हमको क्या करना है, ये जो थर्टीन थर्टीन है इसको हमको कॉमन लेना है। क्या करना है, इसको हमको कॉमन लेना है और ये जो सिक्स और थ्री है बस इनका माइनस करना है, सिक्स और थ्री का माइनस करना है। तो ये आंसर आ जाएगा हमारा थ्री अपॉन थर्टीन। तो थ्री अपॉन थर्टीन जो है इसका यहाँ पर सही जवाब होगा। तो देखिए इस तरह से जो लाइक फ्रैक्शन यानी इक्वल डिनोमिनेटर वाले जो फ्रैक्शन होते हैं उनकी जमा के लिए भी वही रूल है, तफरीक के लिए भी वही रूल है। क्या रूल है कि इनके डिनोमिनेटर को हमको कॉमन में लेना है और जो भी है जमा है या तफरीक है सिर्फ न्यूमरेटर वाले नंबरों की हमको करनी है। अभी नेक्स्ट देखिए क्या है, addition and subtractions of unlike fractions, यानी एडिशन जो है, एडिशन और सब्सट्रैक्शन जो है अनलाइक फ्रैक्शन का। अनलाइक फ्रैक्शन यानी क्या, fractions with the different denominator, यानी ऐसे फ्रैक्शंस जिनके डिनोमिनेटर डिफरेंट होते हैं, जैसे six upon three, four upon five, three upon two. तो यहाँ पर अगर हम गौर करें तो सबके डिनोमिनेटर कैसे हैं, यहाँ पर अलग अलग है। तो ऐसे फ्रैक्शंस को क्या कहा जाता है, अनलाइक फ्रैक्शन कहा जाता है। तो ऐसे फ्रैक्शंस के ऊपर जमा या तफरीक का अमल हम किस तरह से करेंगे, तो यहाँ पर देखिए क्या करना है। अभी यहाँ पर हमको जैसे एग्जांपल है यहाँ पर two upon seven, okay just a minute. अब देखिए यहाँ पर हमको इसका एडिशन करना है, किसका एडिशन करना है, two upon seven plus one upon three. तो देखिए इसके तो दो तरीके हैं, एक तो हम क्या कर सकते हैं, इनके जो डिनोमिनेटर है उनको सेम बना सकते हैं। अब डिनोमिनेटर सेम बनाने के लिए क्या करना है हमको, सिंपली इसके थ्री से इसके सेवन को मल्टीप्लाई करना है और इसके सेवन से इसके थ्री को हमको मल्टीप्लाई करना है। यानी यहाँ पर देखिए टू अपॉन सेवन है तो यहाँ के जो डिनोमिनेटर है मैं उससे इसको मल्टीप्लाई करूंगी थ्री से। अब अगर मैंने डिनोमिनेटर में थ्री से मल्टीप्लाई की तो मुझे ऊपर भी थ्री से मल्टीप्लाई करना है। यहाँ पर आ जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स और ये हो जाएगा सात तिया इक्कीस, यानी जो टू अपॉन सेवन था वो सिक्स अपॉन ट्वेंटी वन में तब्दील हो गया। ओके, अब उसके बाद देखिए अगला क्या है, वन अपॉन थ्री। तो वन अपॉन थ्री को मैं क्या करूंगी, इस सेवन से मल्टीप्लाई करूंगी, यानी यहाँ पर सेवन से मल्टीप्लाई, यहाँ पर भी सेवन से मल्टीप्लाई, तो ये कितना हो जाएगा सेवन अपॉन ट्वेंटी वन। तो देखिए क्या आया यहाँ पर हमारा सिक्स अपॉन ट्वेंटी वन और यहाँ पर आया सेवन अपॉन ट्वेंटी वन। तो अब यहाँ पर ये लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो गए। तो लाइक फ्रैक्शन का किस तरह से करते हैं ये मैं आपको बता चुकी हूँ ऑलरेडी। क्या करना है, यहाँ पर जमा करनी है।
तो ट्वेंटी वन को हम कॉमन लेंगे, छः और सात की हम जमा कर देंगे तो कितने होते हैं? छः और छः बारह और ये तेरह, यानी तेरह बटे इक्कीस जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। अब इसे दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, वो भी मैं बता देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए इसका दूसरा तरीका क्या है, ये है हमारा दो बटे सात जमा एक बटे तीन। तो हम क्या कर सकते हैं, इनका क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, यानी इस दो से इस तीन को ज़रब देंगे तो देखिए यहाँ पर हो जाएगा दो ज़रब तीन, इसको ब्रैकेट में ले लेंगे, बीच में जमा है जमा लेंगे, अब इस एक को इस सात से ज़रब देंगे, ये हो जाएगा सेवन इंटू वन, इसको ब्रैकेट में नीचे क्या करना है, नीचे जो शुमा नसब नुमा है उनकी ज़रब दे देंगे, यानी यहाँ पर आ जाएगा सेवन इंटू थ्री। अब देखिए ये हो गया दो तिया छः जमा सात एका सात बटे सात तिया कितने होते हैं, इक्कीस होते हैं। इन दोनों की जमा करेंगे तो कितना आता है, तेरह बटे इक्कीस। देखिए सेम जवाब आया, तो दोनों भी तरीके से आप कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये कंसेप्ट भी आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर देखिए इनकी हमको माइनस भी करनी है अगर अनलाइक फ्रैक्शन की, जैसे सपोज ये टू अपॉन यहाँ पर सपोज ये है टू अपॉन सिक्स और यहाँ पर है थ्री अपॉन टू। अगर इनका हमको जो है सब्सट्रैक्शन करना है, माइनस करना है, तो भी मैं क्या कर सकती हूँ, इनका तिरछा ज़रब दूंगी इस तरह से कुछ, यानी हो जाएगा दो टू इंटू टू, ओके, यहाँ पर माइनस लेंगे हम थ्री इंटू क्या करेंगे सिक्स, यानी सिक्स इंटू थ्री करेंगे। अपॉन में क्या लेंगे हम सिक्स इंटू टू लेंगे, यानी डायरेक्टली कर देती हूँ मैं सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। अब देखिए ये दो दूनी कितना होता है चार, माइनस छः तिया कितना हो गया ये एटीन, अपॉन में क्या है ट्वेल्व। अब देखिए यहाँ पर छोटे में से बड़े नंबर को माइनस करना है, तो हम क्या करेंगे एटीन में से फोर को माइनस करेंगे, ओके। तो यहाँ पर ये आ जाएगा हमारा फोर्टीन अपॉन ट्वेल्व, लेकिन हमने छोटे में से बड़े को माइनस किए, इसके लिए हम इसको लेंगे माइनस फोर्टीन अपॉन यहाँ पर ट्वेल्व जो है इसका सही जवाब होगा। तो माइनस हो या प्लस हो, एक ही रूल आपको अपनाने हैं, सिर्फ अगर बीच में माइनस है तो माइनस कीजिए, बीच में प्लस है तो प्लस कीजिए। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की जो वीडियो है ये आपको ज़रूर अच्छी लगेंगी। जितने भी कंसेप्ट आपको फ्रैक्शन से रिलेटेड या कसरों से रिलेटेड बताई गई है वो सारी की सारी आपको समझ में आ गई होंगी। तो इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में हम फ्रैक्शन से रिलेटेड जो क्वेश्चन है, यानी फ्रैक्शंस पर प्लस माइनस यानी एडिशन सब्सट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन किस तरह से किया जाता है, ये हम इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। आज की वीडियो में हमने कंसेप्ट को क्लियर किए, तरीके देखे, कितने टाइप के फ्रैक्शन होते हैं ये देखे। तो अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक शेयर और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मुझे दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।